तुलसी को हिंदू धर्म में माता का स्थान प्राप्त है। तुलसी दल के बिना शालिग्राम और विष्णु की पूजा अधूरी मानी जाती है। तुलसी का विवाह प्रबोधिनी एकादशी को मनाया जाता है। इस दिन से अच्छे कार्य और शादी की शुरुआत हो जाती है। इसके पीछे एक पौराणिक कथा है जो इस प्रकार से है। एक राक्षस था जिसका नाम था जालंधर। जालंधर बहुत ही बलशाली और पराक्रमी था। उसने धरती पर आतंक मचा रखा था और देवताओं को बहुत दुखी कर रखा था। उसके अत्याचारों से सब बेहद दुखी हो चुके थे। कोई भी जालंधर को हरा नहीं पा रहा था, क्योंकि जालंधर का विवाह दैत्यराज कालनेमी की पुत्री वृंदा के साथ हुआ। वृंदा एक पतिव्रता स्त्री थी। वृंदा के सतीत्व के कारण ही जालंधर को कोई हरा नहीं पा रहा था। सभी देवतागण बेहद दुखी होकर भगवान विष्णु के पास पहुंचे और उनकी स्तुति करने के पश्चात उनसे प्रार्थना करी कि वे जालंधर के अत्याचारों से उन्हें मुक्त कराएं। भगवान विष्णु जानते थे कि वृंदा के पतिव्रता धर्म को भंग किए बिना जालंधर को मारना असंभव है। तब भगवान विष्णु ने वृंदा के सतीत्व को भंग करने का निश्चय किया और धर्म की रक्षा के लिए भगवान विष्णु ने स्वयं जालंधर के रूप को धरकर वृंदा के पास गए। उस समय जालंधर भगवान शिव और देवताओं से युद्ध कर रहा था। भगवान विष्णु वृंदा के सामने जालंधर का रूप धरकर उपस्थित हुए। वृंदा ने अपने पति जालंधर को युद्ध से सकुशल वापस आते हुए देखा तो वह अति प्रसन्न हुई और वह पति प्रेम में भगवान विष्णु को ना पहचान सकी कि भगवान विष्णु जालंधर का रूप धरकर आए हैं। इस प्रकार वृंदा का पतिव्रत टूट गया और पर पुरुष के साथ वृंदा के इस व्यवहार ने उसके सतीत्व को भंग कर दिया, जिस कारण जालंधर के सामने जो वृंदा का पवित्र कवच आकर उसकी रक्षा करता था वह टूट गया और भगवान शिव ने अपने त्रिशूल से जालंधर को भस्म कर दिया। जालंधर के मरते ही भगवान विष्णु वृंदा के सामने अपने असली रूप में आ गए। जब वृंदा ने अपने पति की जगह भगवान विष्णु को देखा तो वे आश्चर्यचकित रह गई। भगवान विष्णु द्वारा किए गए अपने साथ छल का वृंदा को पता चल गया और वृंदा बेहद क्रोधित हो गई। क्रोध में आकर वृंदा ने भगवान विष्णु को श्राप दिया कि तुमने मेरा सतीत्व भंग किया है, इसीलिए तुम पत्थर के बन जाओ।
भगवान विष्णु ने वृंदा का यह श्राप सहज रूप से स्वीकार कर लिया और वृंदा से कहा कि मुझे यह कार्य सबके कल्याण के लिए करना पड़ा। भगवान विष्णु ने वृंदा से कहा, वृंदा, अब तुम तुलसी के रूप में जन्म लोगी और मैं पत्थर के रूप में शालिग्राम बनूँगा और बिना तुम्हारे मेरी पूजा अधूरी मानी जाएगी और तुम मेरे सिर पर आदर से विराजमान होगी और मुझसे भी ऊँचा पद प्राप्त करोगी। भगवान विष्णु शालिग्राम पत्थर के बन गए। वे पृथ्वी के असंतुलन को देखते हुए देवी देवताओं ने वृंदा से प्रार्थना करी कि भगवान विष्णु को श्राप मुक्त कर दे। वृंदा ने भगवान विष्णु को श्राप मुक्त कर दिया और स्वयं आत्मदाह कर लिया। वृंदा की राख से एक पौधा उत्पन्न हुआ, जिसे तुलसी का नाम दिया गया। और जैसा कि भगवान विष्णु ने वृंदा को वरदान दिया था कि बिना तुम्हारे मेरी पूजा अधूरी मानी जाएगी, तब उसे भगवान विष्णु की पूजा तुलसी दल के बिना अधूरी मानी जाती है। देव उठनी एकादशी को तुलसी का विवाह शालिग्राम के साथ कराया जाता है। जिनके कन्या नहीं होती, वह तुलसी का कन्यादान करते हुए यह पुण्य कमाते हैं। इसी तरह की अन्य बातें, उपाय, व्रत कथाएँ जानने के लिए हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।